Good morning, welcome back. My today's topic is how to compare different countries or states. अब इसके अर अंदर हम discuss करने वाले हैं कुछ important point. और उससे बनता है एक question तो चले question के साथ ही चालो बढ़ते हैं. What criteria does the world bank follow to categorize the rich countries and the low income countries? हमने हमारे previous वीडियो में जिससरी के से देखा था कि national income क्या होता है और per capita income क्या होता है? यह हमने देखा. अब इसके आधार पर world bank में किस तरीके से कुछ countries बलकि कुछ नहीं सारी countries को categorize कर दिया. कि हाँ यह आउमीर countries में है, यह mirror country में आ जाती है, मतलब developing country में आ जाती है और यह low income countries के अंगर आ जाती है. तो इस तरीके से country को categorize किया है, तो उसके पीछे theme है, क्या है वो criteria चलिया? पहला, per capita income, it is used as the criteria because it gives some idea about the rising standard of living of people. अब, जैसे कि per capita income बतर आपको पता ही है, कि national income upon total population तो आपको per capita income क्या होता है, मिल जाता है. जैसे कि मैं बोलती हूँ कि माल लीजिए 1 lakh रुपीज मेरी monthly salary है, तो आप बहुत खुश होंगे, वाव, 1 lakh रुपी per month मिल रहा है, अच्छी बाती ने, तो बहुत standard high होगा. अब, अगर मैं बोलती हूँ कि मैं मेरी family में अकेली हूँ जो कमाती हूँ, और मेरी family के अंदर 20 लोग है, तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर प्रत्य रुपी को सिर्फ कितना मिल रहा है? पांच हजार रुपे मिल रहे है, मतलब घर के अंदर जो 20 member है, उनको सिर्फ पांच हजार रुपे पर जक्ति को मिल रहे है खर्च करने की हिसाब से, चाहे वो खाना हो, पीना हो, स्कूल फीस हो, दवाईया हो, कुछ भी हो, पैट्रोर का खर्चा हो, है ना, तो यह तो निकाला, पर टैपिटा इंकम, ठीक है, एबरेज इंकम निकाला देश का, अब जिसकिसी का भी, इंकम चाहे जाए जादा हो, वो कोई माइड़ी नी रखता है, जब पर टैपिटा इंकम निकाला जाएगा, तो उसके बेसिस पे ही, वो डवल अप कंट्री है या नहीं है, पर टैपिटा इंकम पे डिसाइड हो किया जाएगा, तो पर टैपिटा इंकम, आप नाशनल इंकम नहीं लिखेंगे, आप लिखेंगे पर टैपिटा इंकम, जो की अमाउंट डिवाइड करने के बाद निकाला जाता है, तो उसके आधाल पर क्या किया जाएगा, उसको रि काटेगरी के अंतर उस कंट्री को डाला जाएगा ठीक है सेकेंड रीच कंट्रीस अब अमीर देश की क्या परिवाशा है कितना पर कापिटा इंकम होना चाहिए तो वह अमीर देश की काटेगरी में आएगा उसको भी वर्ल बैंक ने काटेगराइज कर रखा है चलिए अपार प्रीस विछ हगए पर कैपिटा इंकम उडालर रहाएगा बादाएग्ध के में पर कैपिटा इंकम नाशनल इंकम नहीं पर कैपिटा इंकम इनकम डालर 10 शॉवड रहा रहाएगा शेंड पर अनम होगी and above या फिर उससे जादा होगी तो वो rich countries की category में आ जाएंगे ठीक है? अब low income countries में कौन आएगा? According to the world development report of 2006 countries which had per capita income of dollar 825 it means 825 or less are called as what? low income countries world development report 2006 के अनुसाँ जिस किसी भी देश का per capita income dollar 825 या उससे भी कम होगा तो वो low income countries के अंदर आ जाएगा तो ये कुछ पॉइंट है तीन पॉइंट है जिसके उपर world bank में क्या किया? countries को categorize करना चालू किया. I hope video clear होगया होगा तो लाइक करिए तो पॉईंट है too.